अस्सलाम वालेकुम वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो आज इस वीडियो में मैं आपके साथ एक और नई रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन लेकर आया हूं। इस वीडियो में मैं आपको नोटिफिकेशन डिटेल में समझाऊंगा कौन सी रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है, कहां से आई है, कितनी पोस्ट्स एडवर्टाइज हुई हैं और उनके साथ साथ उसकी एलिजिबिलिटी और सिलेक्शन का प्रोसीजर और क्वालिफिकेशन उसकी क्या रहने वाली है, फॉर्म कैसे सबमिट करना है, सारा का सारा आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिटेल में डिस्कस करने वाला हूँ। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सअप ग्रुप दोनों ज्वाइन कर देना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं यहाँ पे इस रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में। तो देखिए स्क्रीन पे आपको यहाँ पे रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन दिख रही होगी। SKIMS Soura की तरफ से ये एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन आई है। आप सब आप सभी लोग देख रहे हैं कि अभी जो हमारे यहाँ पे मेडिकल कॉलेजेस में रिक्रूटमेंट होती है वो यहाँ पे फिलहाल कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे होती है, हो रही है, अभी कोई परमानेंट रिक्रूटमेंट यहाँ पे नहीं हो रही है। उसी तरह से ये भी रिक्रूटमेंट यहाँ पे आपकी आई है कॉन्ट्रेक्चुअल बेस पे। इसमें यहाँ पे अगर हम पोस्ट के बारे में बात करेंगे तो लेबोरेटरी टेक्नीशियन की ये पोस्ट है। इसमें यहाँ पे अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करेंगे, इसमें आपका ट्वेल्थ जो है वो साइंस स्ट्रीम से होना चाहिए और उसके साथ साथ आपका जो है वो डिप्लोमा एमएलटी में होना चाहिए, बीएससी एमएलटी आपका होना चाहिए और उसके साथ साथ आप जो है वो इस पोस्ट के लिए जो है वो एलिजिबल है। इसमें उन कैंडिडेट्स को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाएगी जिनका एक्सपीरियंस वायरोलॉजी लेबोरेटरी में है, तो उनको ज़्यादा एक्सपीरियंस हो जाए, मतलब उनको ज़्यादा प्रेफरेंस यहाँ पे दी जाएगी। एज लिमिट की अगर मैं बात करूँ तो मिनिमम आपका 18 होना चाहिए और मैक्सिमम आपका 30 इयर्स की एज यहाँ पे होनी चाहिए, ठीक। तो ये आपकी होगी पोस्ट। अब इसके बारे में अगर मैं अप्लाई का प्रोसीजर बताऊं तो अप्लाई करने के आप अप्लाई करने के लिए आपको SKIMS Soura की वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, वहां पे एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना पड़ेगा। डाउनलोड करने के बाद आपको जो वो ट्वेंटी थर्ड जनवरी से पहले पहले आपको जो वो SKIMS Soura में जाके इस फॉर्म को सबमिट करना पड़ेगा। सबमिट करने के बाद आपका जो फर्दर का प्रोसेस होगा, यानी कि सिलेक्शन का जो प्रोसीजर होगा, उसको फर्दर सेपरेटली अनाउंस किया जाएगा और आपको ईमेल या मैसेज के जरिए इन्फॉर्म किया जाएगा कि प्रोसेस क्या यहाँ पे रहने वाला है। इसलिए जो जो कैंडिडेट लेबोरेटरी टेक्नीशियंस का डिप्लोमा या डिग्री करके हैं तो वो इस पोस्ट के लिए जरूर अप्लाई कर देना। बाकी सैलरी वगैरह आपको सेपरेटली अनाउंस कर दी जाएगी, उसके हवाले से आपको सेपरेटली बोला जाएगा। फिलहाल जो नोटिफिकेशन थी वो मैंने आपके साथ डिटेल में डिस्कस की। कोई डाउट कंफ्यूजन होगा कमेंट सेक्शन में।